नमस्कार साथियों, मैं आपका मित्र आशीष तायल WCL संवाद की इस कड़ी में आपको मिलवाने जा रहा हूं माजरी क्षेत्र के क्षेत्रीय महाप्रबंधक श्री इलियास हुसैन साहब से। सर, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार।
नमस्कार संवाद के सभी दर्शकों को।
सर, हमारे WCL परिवार के सदस्यों को माजरी क्षेत्र के बारे में बताएं। क्षेत्र में कितनी खदानें हैं तथा वर्ष 22-23 में कोयला उत्पादन और प्रेषण की क्या स्थिति रही और वर्ष 23-24 का क्या लक्ष्य है?
माजरी क्षेत्र में तीन उपक्षेत्र हैं। एक है एकोना उपक्षेत्र, जिसमें एकोना अमालगमेटेड एक माइन है। दूसरा उपक्षेत्र है हमारे पास माजरी उपक्षेत्र, जिसमें दो खदानें हैं ओपन कास्ट की। इसमें एक न्यू माजरी ओसी माइन है और Majri UG to OC mine. इसके अलावा तीसरा सब एरिया एक है चार गांव तेलवासा सब एरिया, जिसमें कि चार बंद खदानें पुरानी हैं, वहाँ पे प्रोडक्शन का कार्य अभी नहीं हो रहा है। बाईस तेईस में माजरी क्षेत्र ने सारे रिकॉर्ड तोड़े। साठ लाख का जो टारगेट था उसके अगेंस्ट में सत्तर दशमलव पंद्रह लाख टन कोयला उत्पादन करके नया कीर्तिमान स्थापित किया। ओबी रिमूवल में भी चार सौ छिहत्तर लाख क्यूबिक मीटर का नया रिकॉर्ड बनाया। करीब चौहत्तर दशमलव चार लाख टन कोयला डिस्पैच यहाँ से किया गया, जो अभी तक का अल्टीमेट हाईएस्ट रहा है। तेईस चौबीस में हमें लक्ष्य दिया गया है सत्तर लाख टन उत्पादन का, उसके अलावा चार सौ छियालीस लाख क्यूबिक मीटर ओबी का। जिस तरह की यहाँ की माजरी की मोटिवेटेड टीम है, वाकई ये सब उत्पादन के लक्ष्य आसानी से पार करेंगे। ना सिर्फ पार करेंगे बल्कि और बेहतर प्रदर्शन किया जाएगा।
सर, क्षेत्र में विभागीय मशीनों की कैपेसिटी यूटिलाइजेशन अभी कितना प्रतिशत है और इसे बढ़ाने के लिए क्या कार्य किए जा रहे हैं?
हमारे पास दो खदान हैं जहाँ पे डिपार्टमेंटल मशीन से हम लोग प्रोडक्शन कर रहे हैं कोयले का। ओबी का निकासी हमारा पूरा एचओई के द्वारा हो रहा है। लास्ट ईयर हमारा कैपेसिटी यूटिलाइजेशन 81.8% रहा है। अभी इस साल हमें कुछ मशीनें नई मिली हैं। इस बार हम कैपेसिटी यूटिलाइजेशन में बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। थोड़ा सा दिक्कत N M U G to O C mine में थी, इस बार उसका ओबी कैपेसिटी बढ़ाकर वहाँ से कोल उत्पादन बढ़ाने की व्यवस्था की जा रही है, जिससे कि कैपेसिटी यूटिलाइजेशन निश्चित ही इसमें बेहतर होगा इस साल।
सर, हमारे WCL परिवार के सदस्यों को बताएं कि क्षेत्र की खदानों का उत्पादन और उत्पादकता बढ़ाने में तकनीकी विकास का क्या योगदान रहा? तकनीकी विकास के क्षेत्र में माजरी क्षेत्र द्वारा कौन से नए कदम उठाए जा रहे हैं?
अभी जैसे कि मैंने बताया, नई मशीन की रिक्वायरमेंट थी, जिसके तहत हमें आठ डंपर नए मिले हैं।
उसके अलावा तीन पीसी मशीन मिली हैं, तीन डोज़र मिले हैं, तो निश्चित ही नए एडिशन के साथ हमें इसका लाभ मिलेगा। न्यू माजरी ओसी में और new Majri UG to OC, इन दोनों खदानों में शॉवेल डंपर कॉम्बिनेशन चल रहा है। उसमें ओबी का रिमूवल एचओई कॉन्ट्रैक्टर द्वारा किया जा रहा है और कोयले का उत्पादन हम लोग डिपार्टमेंटल कैपेसिटी से कर रहे हैं। एकोना माइन में हमने सरफेस माइनर लगाया हुआ है कोल प्रोडक्शन के लिए, और बाकी जो है ओबी का रिमूवल वो शॉवेल डंपर कॉम्बिनेशन के साथ और एचओई कॉन्ट्रैक्टर के साथ हम लोग कर रहे हैं। चुनौती है खास करके N M U G to O C, इस माइन में स्ट्रिपिंग रेशियो बहुत ज़्यादा है, उस वजह से वहाँ प्रोडक्शन करने में थोड़ा दिक्कतें आ रही हैं। जो एग्जिस्टिंग हमारा कॉन्ट्रैक्ट है वो लिमिटेड है, करीब चालीस हज़ार क्यूबिक मीटर पर डे का कॉन्ट्रैक्ट है, इसे हमें बढ़ाना होगा। करीब करीब एक लाख बीस हज़ार cubic metre per day OB removal के साथ हम लोग काम करेंगे आगे। तो आने वाले दिनों में एन एम यू जी, जिसका कि प्रोडक्शन अभी अठारह लाख के आसपास हम लोग लास्ट ईयर किए थे, उसको हमें तीस लाख तक पहुंचाना है। और ये पूरी तरह उम्मीद कर रहे हैं कि इस साल हम लोग अपना टारगेट के साथ साथ आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे।
सर, क्षेत्र में किस स्तर की चिकित्सा सेवाएं उपलब्ध हैं? कर्मियों के कल्याण के लिए कौन-कौन से कार्य किए जा रहे हैं?
माजरी क्षेत्र में अभी पचास बेड हॉस्पिटल एक हमारे पास संचालित है, जिसमें कि बारह ट्रेंड डॉक्टर्स डिप्लॉयड हैं। उसमें हमारे पास गायनोकोलॉजिस्ट भी हैं, ई एन टी स्पेशलिस्ट हैं, पीडियाट्रिक्स हैं, ग्यारह करीब हमारे नर्सिंग स्टाफ हैं वहाँ पर। ये तीनों शिफ्ट में चलता है। इसमें ओ पी डी की सुविधा दी जाती है, इंडोर पेशेंट का भी इंतज़ाम है और ज़रूरत पड़ने पे आई सी यू की सुविधा भी लगाई गई है। हमारे पास फुल्ली इक्विप्ड एक एक्सरे मशीन है, एक फुली ऑटोमेटिक बायोकेमिकल एनालाइज़र है, जिसमें कि सारे तरह के टेस्ट किए जा सकते हैं। सात एम्बुलेंसेस प्रोवाइड की गई हैं जो कि सभी खदानों में स्थित रहती हैं, उसके अलावा हॉस्पिटल में रहती हैं। बेसिक लाइफ सपोर्ट सिस्टम वाली एम्बुलेंस है, उसके अलावा एक एडवांस सपोर्ट सिस्टम वाली एम्बुलेंस भी प्रोवाइड की गई है। और ये चिकित्सा सेवा ना सिर्फ हमारे वर्करों के लिए बल्कि आसपास के गांव में फ्री ऑफ कॉस्ट ये सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं। हमारे डॉक्टर्स आसपास के गांव में जाकर मेडिकल कैंप्स करते हैं और लोगों की देखभाल उसमें करते हैं। लास्ट ईयर इसी के तहत करीब सात मेडिकल कैंप किए गए थे। माजरी क्षेत्र में हमारे पास उन्नीस सौ तीस मैन पावर है। हाँ, उस हिसाब से तीन कॉलोनी हैं, जिसमें कि एक माजरी कॉलोनी है जहां आठ सौ क्वार्टर प्रोवाइड किए गए हैं। एक है कुचना कॉलोनी, करीब चार सौ छियालीस क्वार्टर प्रोवाइड किए गए हैं, और एक एकता नगर कॉलोनी है जहां चार सौ क्वार्टर ऑलरेडी हैं। तीनों कॉलोनी में एक एक सामुदायिक केंद्र है। सामुदायिक केंद्र में शादी ब्याह या छोटे मोटे कार्यक्रम तो उसे ये प्रोवाइड किया जाता है। खेलने में लोग प्रैक्टिस करते हैं, उसके लिए बड़ा अच्छा स्टेडियम यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है और बच्चों के खेलने के लिए अलग अलग पार्क की व्यवस्था की गई है।
सर, समाज के प्रति अपने दायित्व को निर्वहन करते हुए निगमित सामाजिक दायित्व के तहत माजरी क्षेत्र द्वारा क्या कार्य किए गए हैं? बीते वर्ष मानसून में बाढ़ जैसी स्थिति बनने पर माजरी क्षेत्र ने समाज के प्रति क्या योगदान दर्ज कराया?
सी एस आर के तहत हर साल कुछ ना कुछ काम किए जाते हैं आसपास के गांव में।
पिछले साल एक सामुदायिक भवन भद्रावती में बनाया गया। इस साल भी एक प्रोविज़न रखा है जिससे कि आसपास के सभी गाँव में सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। इस साल खास करके हम लोगों ने हेल्थ एंड न्यूट्रिशन पे ज़्यादा ध्यान दिया है। उसमें करीब साठ प्रतिशत राशि खर्च करने का प्रावधान रखा है। इसके तहत अभी हाल ही में हमने एक सभी गांव के सरपंचों की मीटिंग बुलाई थी और उन्होंने उसी हिसाब से अपने प्रपोजल्स हमारे पास सबमिट किए हैं। पिछले साल काफ़ी ज़्यादा बारिश होने की वजह से आसपास के गांव में फ्लड की स्थिति बनी थी और मैं आपको बताना चाहूँगा कि माजरी की टीम ने बेहतरीन काम किया। उसमें उसमें कुचना कॉलोनी में एक टेम्प्रेरी रेस्ट शेल्टर बनाया गया था, जहाँ की जो डूब क्षेत्र में गांव आए थे वहाँ के लोगों को लाके करीब रखा गया था। उनके रहने खाने की व्यवस्था, इलाज की व्यवस्था, खास करके एक बगल में गांव पलस गांव, पलस गांव पूरी तरह बाढ़ के चपेट में आ गया था, तो वहाँ भी खाने की व्यवस्था और दवाइयों की व्यवस्था लगातार की गई। बाढ़ उतरने के बाद टैंकर भेजकर साफ सफाई करने में मदद की गई। कुछ लेडीज़ को साड़ियाँ बांटी गई और भी जो ज़रूरतमंद थे उन्हें कुछ पुराने कपड़े भी बांटे गए। इस तरह लगातार WCL अपना योगदान वहाँ देता रहा।
सर, धरती माँ के सीने से कोयले का दोहन करते समय पर्यावरण संरक्षण को हम सदैव ध्यान में रखते हैं। पर्यावरण सुरक्षा तथा सस्टेनेबल डेवलपमेंट के क्षेत्र में माजरी क्षेत्र ने कौन-कौन सी पहल की है?
मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा कि हमारी जितनी माइन है, एनवायरनमेंट क्लियरेंस के तहत जितनी भी कंडीशंस दी गई हैं उन सारे कंडीशंस को पूरी तरह से फुलफिल किया जा रहा है। उसके तहत फिक्स स्प्रिंकलर्स लगाए गए हैं, वाटर टैंकर्स हैं जो हॉल रोड पे और आने वाली जगह पे वाटर स्प्रेइंग करते हैं। फॉग कैनन सभी माइन में करीब करीब लगा दिए गए हैं। अभी हाल ही में एक अच्छा काम किए हैं और भी टायर वॉश सिस्टम हमारी एक अपनी डिपार्टमेंटल टीम ने इकोना में ऑलरेडी इंस्टॉल कर दिया है। इसके अलावा एक अनूठी पहल यहाँ पे हुई है टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में। एकोना माइन में सरफेस माइनर लगाया गया है, जिसमें कि दो चीज़ें फ़ायदेमंद हैं। एक तो क्रश को लाने से हम लोगों को ऊपर अलग से क्रशर बैठाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो जो डस्ट का निकलने का स्रोत होता है वो ऑटोमेटिक वहाँ से ख़त्म हो गया। इसके अलावा मैं बताऊंगा आपको कि माजरी क्षेत्र में आज तक करीब दस लाख ट्री प्लांटेशन किए जा चुके हैं, जिसमें लास्ट ईयर नब्बे हज़ार किया गया था और इस साल भी हमें हालांकि टारगेट साठ हज़ार का है, लेकिन उम्मीद कर रहे हैं उससे ज़्यादा ही हम प्लांट करेंगे। हमारी टीम ने एक डिसाइड किया है कि हम लोग बाम्बू प्लांटेशन पे इस साल जोर दें, खास करके साइडिंग के किनारे, तो उस पर हम लोग काम कर रहे हैं।
सर, WCL के मिशन सेहत के तहत माजरी क्षेत्र द्वारा क्या कार्य किए जा रहे हैं?
हमारे आदरणीय सीएमडी साहब का ज्वाइन करते ही सपना रहा है कि हमारे जितने कामगार हैं उनका लाइफस्टाइल सुधरे, हमारे जितनी कॉलोनी है सुंदर हो, हॉस्पिटल की सुविधाएं बेहतर हो। इस तहत उन्होंने मिशन सेहत की शुरुआत की थी और उसके तहत लगातार हर साल बजट मिल रहा है। लास्ट ईयर भी यहाँ पे चार दशमलव एक करोड़ का फंड आवंटित किया गया था।
उसके अगेंस्ट में चार करोड़ का काम यहाँ पे पूरी तरह किया गया। हॉस्पिटल का रिपेयर का काम था, रोड का रिपेयर का काम था, उसके अलावा घरों में वाटर प्रूफिंग का काम किया गया, ड्रेनेज का काम हुआ। इस साल हम लोगों ने फंड आने से पहले ही सारे टेंडर करके रेडी रखे हैं। इसके पीछे सोच यही है कि जितना जल्दी हम लोग काम लगाएंगे, हमें मार्च तक काफ़ी अच्छा लंबा समय मिलेगा और उसमें हम क्वालिटी का खास विशेष ध्यान रख पाएंगे और ये इंश्योर करेंगे कि सारा फंड हम लोग सही तरीके से इस्तेमाल कर पाएँ।
सर, WCL के मिशन मुद्रा के तहत भविष्य की ज़रूरतों को देखते हुए क्षेत्र द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को नेट जीरो करने के लिए किए गए कार्यों के बारे में हमारे WCL परिवार के सदस्यों को बताएं।
मिशन मुद्रा के तहत हम लोगों ने हमारे ऑफिस जो बिल्डिंग है, उसके अलावा एक केंद्रीय विद्यालय है, उनकी छतों पर हम लोगों ने सोलार पावर का इंस्टॉलेशन किया हुआ है। इसके अलावा करीब बयालीस हेक्टेयर ज़मीन हम लोगों ने आइडेंटिफाई की है जिसमें कि सोलार पावर का जनरेशन किया जाएगा। इसके अलावा एक कोल गैसिफिकेशन प्लांट आ रहा है जिसके तहत हम अमोनियम नाइट्रेट का उत्पादन करेंगे। पिछले दिनों देखा गया कि एक्सप्लोजिव की कमी की वजह से हमारी प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा मार खाई थी और उसमें सबसे बड़ा कारण था वो अमोनियम नाइट्रेट की उपलब्धता कम होना। तो इस प्लांट के आने की वजह से एक वो हमारी ज़रूरत पूरी होगी, क्योंकि आने वाले दिनों में माजरी में एक IOCL भी अपना एक्सप्लोजिव प्लांट बैठाने जा रहा है, तो उनको अमोनियम नाइट्रेट की ज़रूरत होगी, तो हम वो पूर्ति अपने प्लांट के थ्रू कर पाएंगे। उसके अलावा भी अगर कोई आसपास कंज्यूमर मिलेंगे तो वो भी उससे लाभान्वित होंगे। इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा कि पिछले साल हम लोगों ने स्क्रैप बेचकर करीब करीब ढाई करोड़ का रेवेन्यू जनरेशन यहाँ पे किया और इस साल हम लोगों ने इसका टारगेट रखा है कि माजरी एरिया में जीरो स्क्रैप, जो भी स्क्रैप है उसे सारा आइडेंटिफाई किया जा रहा है। अभी पिछले दो महीने के अंदर करीब 26 लाख का स्क्रैप से हम लोगों ने रेवेन्यू जनरेशन कर ली है। हमारे मुखिया सीएमडी साहब द्वारा चार मिशन खास करके जोर दिए जा रहे हैं, जिसमें कि मिशन सेहत, मिशन मुद्रा, मिशन तराश और मिशन उत्कर्ष। तो इन चारों को सफल बनाने के लिए हमारा एरिया लगातार प्रयासरत है और पूरा टीम इस काम को करने में जुटा हुआ है।
सर, कंपनी और क्षेत्र के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए क्षेत्र के कोयला प्रेषण तथा उसकी गुणवत्ता पर क्या कार्य किए गए हैं?
NMOC और NMUG to OC इन दो माइन से कोयला प्रेषण चारगांव साइडिंग के थ्रू करते हैं। हंड्रेड परसेंट कोयला रेल के द्वारा प्रेषित हो रहा है। आज की तारीख में एवरेज करीब चार रैक पर डे हम लोग निकाल रहे हैं और पूरा कोयला करीब करीब सभी पावर प्लांट में जा रहा है। इसके अलावा एक माइन जो हमारे पास येकोना माइन है, उसमें बाय रोड ट्रांसपोर्ट हमारी मजबूरी है, क्योंकि आज की तारीख में वहाँ पर कोई साइडिंग है नहीं, बट आने वाले दिन में नई साइडिंग बनाना वहाँ प्रपोज है। इसके अलावा भी हम लोग वरोरा शहर के बगल से एक बाईपास रोड बनवा रहे हैं, उसके सफल होने के बाद हम वो कोयला चारगांव साइडिंग लाकर प्रेषित कर पाएंगे। जहाँ तक गुणवत्ता की बात है, लास्ट ईयर थोड़ा सेटबैक रहा, जिसका कारण रहा कि हमारी दो माइन NMOC और NMUG to OC दोनों भी पुरानी डेवलप्ड माइन है अंडरग्राउंड से, और कुछ हद तक उसका डिपिलरिंग भी किया गया। उस समय जो डिपिलरिंग की गई थी वो सैंड स्टोविंग की गई थी। कोयला निकालते समय बहुत कोशिश करने के बाद भी कुछ सैंड उसमें मिक्स होती है, जिससे कि गुणवत्ता में ख़राब होने के चांस रहते हैं। इस साल हमने उस पर काफ़ी काम किया है और उसे पूरी तरह से सेग्रीगेट करने का काम माइन में ही किया जा रहा है, जिसकी वजह से गुणवत्ता में सुधार आना चालू हो गया है। इसके अलावा सभी माइन में क्रशर्स 1.5 टाइम्स ऑफ प्रोडक्शन, जो प्रोडक्शन की हमारी क्षमता है उससे 1.5 टाइम्स कैपेसिटी के क्रशर्स लगा दिए गए हैं, जिससे अनक्रश कोल जाना टोटल बंद हो चुका है। इसके अलावा यकोना माइन में सरफेस माइनर, जैसा कि मैंने आपको बताया, क्रश्ड कोल ही नीचे से ऊपर आता है। उसके अलावा शेल के बैंड्स उसमें सेग्रीगेट कर पा रहे हैं। ये सारी चीज़ें इकट्ठा करने के बाद हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि इस साल हमारा क्वालिटी में भी हम लोग बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे।
सर, WCL संवाद मंच के माध्यम से अपने क्षेत्र के कर्मियों को आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
सोच यही है और मेरा संदेश यही है कि सुरक्षा को घर से लेकर बाहर तक हर जगह अपनाएं, अपनी आदत में शामिल करें, ताकि काम पर भी वो परिलक्षित हो और हम लोग सुरक्षित तरीके से काम कर पाएँ। और अगर हम सुरक्षित हैं तभी बेहतर उत्पादन कर सकते हैं। तो मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि सुरक्षा पर हम पूरा ध्यान रखें, और ये लगातार हम अपनी बात में भी कहते हैं और इसका असर भी लोगों में देखा जा रहा है। आज लोग काफ़ी सुरक्षित होकर काम करने में विश्वास कर रहे हैं। इसके अलावा माइनिंग करने के लिए हमें निश्चित ही आसपास के समाज का सबका सहयोग लगता है। तो मैं हमारे अधिकारियों, हमारे सभी वर्कर्स सबसे अपील करता हूँ कि सबके साथ अच्छा पेश आएँ, समाज में अपना जो दायित्व है वो ज़रूर निभाएं और उनकी जितनी हम लोग मदद कर सकते हैं अपने कंपनी के कानून के दायरे में रह के उसे लगातार मदद करते रहें। निश्चित ही से WCL को और ख़ास करके माजी क्षेत्र को फ़ायदा होगा। जहाँ तक संवाद का कार्यक्रम का सवाल है, आ, मैं लगातार इसका दर्शक रहा हूँ। WCL से संबंधित किसी भी क्षेत्र या किसी भी डिपार्टमेंट से अगर कोई जानकारी आप चाहते हैं तो संवाद देखें, बेहतरीन प्रस्तुति होती है और सारी जानकारी उसमें मिलती है। तो ये मेरा पसंदीदा कार्यक्रम है, मैं इसे लगातार देखता हूँ, जिससे कि मेरा भी बाकी एरिया और WCL के बारे में जानकारी बढ़ती है। मैं इसे उत्तरोत्तर प्रगति की शुभकामनाएं देता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये काम लगातार जारी रहे और इसे थोड़ा सा इसका दायरा बढ़ाकर नॉन WCL जो WCL के बारे में सोचते हैं उस पर भी हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ें तो निश्चित ही हमारे लिए काम करने में ज़्यादा आसानी और फ़ायदा होगा।
सर, आज के इस कार्यक्रम में आप हमारे साथ उपस्थित हुए, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, अपने अनुभव हमारे WCL परिवार के साथ साझा किए, इसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। नमस्कार। साथियों, WCL संवाद कार्यक्रम को आपने खूब सराहा, ढेर सारा प्यार दिया। इस कार्यक्रम को और अच्छा बनाने के लिए हम आपके सुझाव निरंतर आमंत्रित करते हैं। धन्यवाद।